जीवात्मा को चौरासी लाख योनियों से तारने की क्षमता रखती जिनवाणी इन्दुप्रभाजी मरासा। दूसरों के नहीं, अपने अवगुण देखे, आत्मालोचना से ही होगा कल्याण दर्शन प्रभाजी मरासा। सूरत 20 अगस्त। जीवात्मा को चौरासी लाख योनियों से तारने की क्षमता जिनवाणी रखती है। चातुर्मास हमें स्थानक आकर जिनवाणी श्रवण करने का सुनहरा अवसर भी प्रदान करता है। इस अवसर का भी हम प्रमाद और अज्ञानतावश लाभ नहीं उठा पाते हैं तो यह हमारे लिए कर्म निर्जरा का सुनहरा अवसर गंवाने के समान होता है। ये विचार मरुधरा मणि महासाध्वी जैनमती जी मरासा की सुशिष्या सलमना जिनशासन प्रभाविका वात्सल्य मूर्ति इन्दुप्रभाजी मरासा ने मंगलवार को श्री वर्धमान स्थानकवासी जैन श्रावक संघ गोड़ादरा के तत्वावधान में महावीर भवन में आयोजित चातुर्मासिक प्रवचन में व्यक्त किए। उन्होंने कहा कि दयाभाव विरले व्यक्तियों के मन में ही जागृत होता है। जो धर्म में आस्था रखने वाला व्यक्ति होता है, उसके अंदर आठ प्रकार के गुणों का समावेश होता है। इनमें करुणा दया धर्म की माता होती है। सबसे पहला धर्म दया धर्म है। जब तक मन में दयाभाव जागृत नहीं होंगे, हम धर्म नहीं कर पाएँगे। दया के भाव धर्म से जोड़ने का कार्य करते हैं। रोचक व्याख्यानी प्रबुद्ध चिंतिका डॉक्टर दर्शन प्रभाजी मरासा ने कहा कि आज से भादवा माह प्रारंभ हो रहा है और इस माह में पर्वाधिराज पर्युषण पर्व तप त्याग के साथ मनाए जाने हैं। पर्युषण पर्व जिनशासन की आराधना करने का अनुपम अवसर है। जिनवाणी ही है जो हम इस लोक और परलोक में सुखी कर सकती है। हमने जो कर्मबंध किए हैं, उनका क्षय केवल धर्म आराधना करके ही हो सकता है। पर्युषण पर्व सामायिक साधना व तपस्या करते हुए आत्मोलचना करने का है। आत्मालोचना करने पर ही हम अपने मन की शुद्धि कर पाएँगे। हम दूसरों की बजाय स्वयं के अवगुण देखने होंगे। उन्होंने कहा कि आजकल मोबाइल ने लोगों को झूठ बोलना सीखा दिया है। इस संसार सागर से हमें मोबाइल पार नहीं करा सकता, इसके लिए तो आत्मालोचना ही करनी पड़ेगी। शास्त्रों में तीन प्रकार के शल्य बताए गए हैं, माया, निदान और मिथ्या दर्शन। झूठ बोलना और चोरी करना भी पाप है। विद्याभिलाषी हिरल प्रभाजी मरासा ने भजन हो गुरुवर तेरा ध्यान धरू में की प्रस्तुति दी। धर्मसभा में आगम मर्मज्ञ डॉक्टर चेतनाश्री जी मरासा, तत्वचिंतिका आगमसिका डॉक्टर समीक्षा प्रभाजी मरासा, सेवाभावी दीप्ति प्रभाजी मरासा एवं का भी सानिध्य रहा। महासाध्वी मंडल की प्रेरणा से बह रही तपस्या की गंगा। महासाध्वी मंडल की प्रेरणा से चातुर्मास में धर्म ध्यान व तप साधना की गंगा निरंतर प्रवाहित हो रही है। प्रतिदिन तपस्याओं के प्रत्याख्यान लिए जा रहे हैं। प्रवचन हॉल मंगलवार को उस समय तपस्वी की अनुमोदना के जयकारों से गूंजायमान हो उठा जब पूज्य इन्दुप्रभाजी मरासा के मुखारबिंद से सुश्राविका शिमलाजी सांखला ने 27 उपवास के प्रत्याख्यान ग्रहण किए। दीपिका चौधरी ने नौ उपवास, कुसुम बेन डांगी व राखी सहलोत ने आठ से आठ उपवास के प्रत्याख्यान लिए। कई श्रावक श्राविकाओं ने तेला, बेला, उपवास, आयम्बिल, एकासन आदि तप के भी प्रत्याख्यान लिए।
पूज्य इन्दुप्रभाजी म.सा. ने सभी तपस्वियों के प्रति मंगल भावनाएँ व्यक्त की। बाहर से पधारे सभी अतिथियों का स्वागत श्री संघ एवं स्वागताध्यक्ष शांतिलाल जी नाहर परिवार द्वारा किया गया। संचालन श्री संघ के अध्यक्ष शांतिलाल जी नाहर ने किया। चातुर्मास में प्रतिदिन प्रतिदिन सुबह आठ दशमलव चार पाँच से दस बजे तक प्रवचन एवं दोपहर दो से तीन बजे तक नवकार महामंत्र का जाप हो रहे हैं। प्रतिदिन दोपहर तीन से शाम पाँच बजे तक धर्म चर्चा का समय तय है।